ये जो क्वेश्चन है ये 2018 और मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स में पूछा गया था। ये क्वेश्चन नंबर 44 था और ये नेट टाइप का था, नेट यानी कि न्यूमेरिकल आंसर टाइप का। तो नेट टाइप आपके जैम में भी होता है और इसका जो सिलेबस था वो भी जैम से मैच करता है। तो ये जो इंटीग्रल जी डिफाइन किया गया है उसका वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। तो अगर आपको एक फंक्शन जिसको आप beta function बोलते हैं, अगर beta function के बारे में अगर आपको पता है तो इसको इवेल्युएट करना बहुत आसान है, अदरवाइज आपको इसको इवेल्युएट करने में काफ़ी परेशानी होगी। तो beta function beta m n को जो डिफाइन किया गया है वो डिफाइन किया गया है 0 to 1 x raise to the power m minus 1 1 minus x raise to the power n minus 1 dx, इस तरह से डिफाइन किया। यानी कि आप देखिए ये जो वेरिएबल है x, यहाँ पर x होना चाहिए, यहाँ पर 1 और x, x linear होना चाहिए। 1 माइनस एक्स यानी कि ये जो है ये वाला जो ब्रैकेट है या पैरेंथेसिस है, x इसमें यानी कि जो वेरिएबल होता है उसको लीनियर होना बहुत जरूरी है और यहाँ पर 1 प्रेजेंट होना। तो आप इसको देखिए, यहाँ पर वेरिएबल t है, ये 1 है और ये लीनियर है। तो यहाँ पर जो पावर होती है इसको हम m लेते हैं और ये जो पावर होती है ये n होती है। तो इसका जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, पावर्स में 1 ऐड हो जाता है, पावर्स में 1 ऐड हो जाता है। यहाँ पर m minus 1 है तो बीटा m यानी कि एक ज्यादा, n minus 1 beta n एक ज्यादा, यानी कि अगर यहाँ पर +1 है तो यहाँ पर m plus 2 और यहाँ पर n plus 2 एक ज्यादा लेते हैं। तो अब क्वेश्चंस के लिए जो j define किया था वो किया था 1 upon pi 0 to 1 t raise to the power minus half 1 minus t raise to the power 3/2 dt। तो इसका जो वैल्यू होगा 1 अपॉन पाई और ये हो जाएगा बीटा माइनस हाफ में 1 प्लस करेंगे तो प्लस हाफ कॉमा 3/2 यानी कि डेढ़, डेढ़ में हाफ करेंगे तो ढाई यानी कि 5/2। अब हम जानते हैं बीटा एम एन और गामा, यानी कि बीटा और gamma function में जो रिलेशन होता है gamma m gamma n upon gamma m plus n, ये बीटा और gamma function में रिलेशन होता है। तो ये रिलेशन अगर आपको पता है तो और भी आसानी हो जाती है। तो 1 upon pi gamma half gamma 5/2 gamma half plus 5/2 यानी कि गामा 3। अब इसको सॉल्व करना है। गामा हाफ का वैल्यू 1 अपॉन रूट पाई, पर आप गामा हाफ का वैल्यू पुट कर देंगे तो गामा हाफ होता है रूट पाई, इसमें पुट कीजिए तो 1 अपॉन पाई, यहाँ पर रूट पाई और गामा 5/2, ये क्या होता है, एक कम होता है तो एक कम करेंगे तो 3/2, फिर गामा 3/2, और फिर गामा 3/2 को कैसे इवेल्युएट करेंगे, गामा 3/2 इसमें से अब 1 कम करेंगे तो ये आ जाएगा आपका हाफ और फिर गामा हाफ, तो यहाँ पर गामा हाफ हो गया। तो गामा हाफ की जगह आप लिख सकते हैं रूट पाई। तो जो अब पार्ट था, अब इसमें क्या है 3/2 इंटू 1/2 रूट पाई, और जो लोअर हाफ है, अगर यहाँ पर गामा एन और एन एक इंटीजर है तो n - 1 factorial इसका वैल्यू होता है, तो 3 का क्या होगा फैक्टोरियल 2 और 2 का फैक्टोरियल 2 का वैल्यू 1। अब देखिए root pi root pi cancel out हो गया, तो जो इसका वैल्यू था वो क्या आ गया है 3/4 अपॉन 2, ये मेन डिवाइडिंग लाइन है और इसका मीनिंग हुआ 3/8। तो जो इसका अप्रोक्स वैल्यू आएगा वो आप डिवाइड कर लीजिए तो 0.3730 हो जाएगा ना। तो मैं देख लेता हूँ 28 फिर 2 16 4 40, सॉरी पॉइंट तो आपको शुरुआत में ही आ जाएगा, तो 0.4 सॉरी 4 नहीं, 8 3 ज़ा 20, ये गलत कर लिया मैंने, कुछ दूसरा कैलकुलेशन माइंड में चल रहा था। तो ये आया 6 60 40 और ये यानी कि इसका जो कैलकुलेशन आया 0.375, ये हमारा इसका राइट आंसर होगा।